रहस्यमयी ताला एक दिन नीतू और उसका छोटा भाई मोहन बगीचे में खेल रहे थे, जब मोहन को एक पुरानी जंग लगी हुई चाबी मिली। मोहन ने उत्सुकता से पूछा, ये किस ताले की चाबी होगी? नीतू ने सोचा और बोली, आओ चलो ढूंढते हैं। दोनों ने घर का कोना कोना छान मारा, पर कहीं भी ऐसा ताला नहीं मिला जिसमें वो चाबी लगे। तभी नीतू को बगीचे के पीछे की पुरानी कोठरी याद आई, जो सालों से बंद पड़ी थी। दोनों ने जल्दी से वहां जाकर चाबी ताले में डाली। ताला खट से खुल गया और कोठरी का दरवाज़ा धीरे धीरे चरमराते हुए खुला। अंदर एक पुराना संदूक रखा था। दोनों की धड़कनें तेज हो गईं। जब उन्होंने संदूक खोला तो अंदर सोने चांदी के गहनों की जगह एक चिट्ठी मिली, जिसमें लिखा था, दया सबसे बड़ा खजाना है। नीतू और मोहन हैरान हो गए। वो दौड़कर अपनी माँ के पास गए और उन्हें सब बताया। माँ मुस्कुराई और बोली, ये संदेश हमें याद दिलाता है कि असली खजाना धन दौलत नहीं, बल्कि हमारे अच्छे कर्म और दया है। उस दिन से दोनों भाई बहन ने हर किसी के प्रति दयालु बनने का वादा किया। शिक्षा, दया सबसे बड़ा खजाना है।